हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए 2021 की जनरल टैरो रीडिंग। सबसे पहले wish you all a very very happy new year. I really wish कि 2021 आप लोगों के लिए बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी हैप्पीनेस, बहुत सारी जॉय, बहुत सारी सक्सेस लेकर आए। और आपकी रीडिंग शुरू करने से पहले एक चीज़ क्लियर करना चाहती हूँ। देखिए, टैरो, एस्ट्रोलॉजी ये गूगल मैप की तरह होते हैं। जैसे हमने कहीं जाना है और अगर हम गूगल मैप प्रेफर करते हैं तो रास्ते में आने वाली कुछ चीज़ों को हम अवॉइड कर सकते हैं, हम रॉन्ग डायरेक्शन लेना अवॉइड कर सकते हैं, हम ट्रैफिक जाम को अवॉइड कर सकते हैं। ऐसे ही जब हम एस्ट्रोलॉजी और टैरो को रेफ़र करते हैं तो हम अपनी लाइफ में आने वाली कुछ कन्फ्यूजन्स, कुछ मसलों को अवॉइड कर सकते हैं, हम लाइफ में रॉन्ग डायरेक्शन लेना अवॉइड कर सकते हैं। और मेरी आप लोगों से यही सजेशन है कि इस रीडिंग को आप एज गाइडेंस देखें, आप डायरेक्शन की तरह यूज़ करें, क्योंकि हो सकता है कि you know कुछ चीज़ें इस रीडिंग में हों जो आपके हिसाब से ना हो, या आपको लगे कि भाई ये तो आप अपनी लाइफ में नहीं चाहते थे, वहाँ पे आप परेशान ना हो। क्योंकि मैं बहुत ही स्ट्रांगली बिलीव करती हूँ हम सब के अंदर बहुत ज़बरदस्त पावर है हर चीज़ को डील करने के लिए, अपना मकसद, अपना गोल अचीव करने के लिए। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैम देखिए आप पॉजिटिव ही बोला करिए, तो मेरे हिसाब से पॉजिटिविटी ये नहीं है कि आप आंखें बंद कर लें और आप बोलें सब ठीक है सब ठीक है। मेरे हिसाब से जो भी सिचुएशन हो, क्योंकि देखिए ये ज़िंदगी है, सिचुएशंस तो आएंगी। हम जब भी अपने घर से बाहर कहीं पे भी जाते हैं तो हमेशा ही हमको रोड एक जैसी नहीं मिलती, कभी खड्डे भी आते हैं, लेकिन उन खड्डों को हम कैसे डील करते हैं, हम उनसे कितना परेशान होते हैं, वही you know हमारी जर्नी कैसी रहेगी वो डिटर्मिन भी करता है। और यहाँ पे भी मेरी एडवाइस आप लोगों के लिए यही है कि ये बहुत डिटेल में मैंने रीडिंग करना चाहा है, हालांकि ऐसा पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, बहुत सारे लोग देख रहे हैं, तो जितना मर्जी हम डिटेल में करें, ये स्पेसिफिकली आपके बारे में नहीं बता सकता। तो आप इसको सिर्फ गाइडेंस की तरह ही लें। जो चीज़ें आपको लगे कि भाई आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं, या आप अगर पहले से ही उन चीज़ों को देख पा रहे हैं तो आप उनसे कैसे निकल सकते हैं, कैसे आप उस चीज़ को इम्प्रूव करके अपनी लाइफ बेटर कर सकते हैं, उसी चीज़ को माइंड में रखते हुए आप इस रीडिंग को देखें। तो इस रीडिंग को मैंने फोर पार्ट्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट पार्ट में हम देखेंगे कि 2020 का क्या ओवरव्यू है, क्या you know broadly speaking 2020 की एनर्जीज रहीं। और सेकेंड पार्ट में हम देखेंगे कि 2021 में कौन से लाइफ के एरियाज में आपका फोकस रह सकता है, ब्रॉडली 2021 आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है।
और फिर नेक्स्ट थ्री पार्ट्स में हम देखेंगे कि नेक्स्ट फोर फोर मंथ्स में क्या हो रहा है या उन फोर मंथ्स की क्या एनर्जीज़ हैं। तो अगेन मैं यही कहूँगी कि किसी भी पार्ट में आपको लगे कि भाई ये आप अपनी लाइफ के लिए नहीं चाहते हैं या कुछ ठीक नहीं हो रहा है, तो आप गाइडेंस की तरह लें और पहले से ही उस चीज़ के लिए एक अवेयरनेस ला के उसको ठीक करने पे ही आप फोकस करें। ये ना सोचें कि भाई मैम ने ये बोल दिया, कार्ड ये आ गए, अब तो हमारे साथ कुछ गलत होने वाला है। ऐसा नहीं होता। अगेन मैं कहूँगी हमारे अंदर बहुत पावर है हर सिचुएशन को बदलने के लिए, हर चीज़ को बहुत ही स्ट्रांगली डील करने के लिए, अपना गोल, अपना मकसद अचीव करने के लिए। तो इसको आप सिर्फ गूगल मैप की तरह यूज़ करें। जहाँ पे आपको लगे कि भाई ऐसा आप करेंगे तो आप रॉन्ग डायरेक्शन में जा सकते हैं, आप अपनी डायरेक्शन करेक्ट कर लें। जहाँ पे आपको लगता है कि आपको ट्रैफिक जाम मिल सकता है, कन्फ्यूजन मिल सकती है, मसले हो सकते हैं, आप उसको भी अवॉइड करें। और जो आप चाहते हैं 2021 के लिए वो आप इस रीडिंग को देख के क्रिएट करें। यही मेरी आप लोगों के लिए एक विश भी है और यही मैं चाहूँगी कि आप करें भी। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए 2021 की रीडिंग। तो Sagittarius सबसे पहले देखते हैं कि 2020 की आप लोगों के लिए इन जनरल क्या एनर्जीज रहीं। तो देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे यहाँ पर दिख रहा है द वर्ल्ड रिवर्स, और ये कार्ड मुझे कहता है कि कोई चीज़ फॉरेन कंट्री से रिलेटेड आपने 2020 में करना चाहा लेकिन आप नहीं कर पाए, क्योंकि यहाँ पे ये कार्ड रिवर्स है। ये सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि फॉरेन कंट्री ट्रैवल करना चाह रहे थे, नहीं कर पाए, और हम सब लोग जानते हैं कि पैंडमिक की वजह से ट्रैवल पे रिस्ट्रिक्शंस थी। कुछ लोगों के लिए हो सकता है फॉरेन कंट्री पढ़ने जाना चाह रहे थे, नहीं जा पाए। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कोई बिजनेस डील थी या अपने वर्क, अपने बिजनेस को ग्लोबल करना चाहते थे, इंटरनेशनल करना चाहते थे, नहीं कर पाए। नहीं तो इन जनरल कोई चीज़ आप फॉरेन कंट्री से रिलेटेड करना चाह रहे थे, नहीं कर पाए। और हो सकता है कुछ लोगों के लिए एक फ़ेज़ अपनी लाइफ का कंप्लीट करके नए फेज़ में एंटर करना चाह रहे थे, एक फ्रेश स्टार्ट, एक नई बिगनिंग अपनी लाइफ में करना चाह रहे थे, कहीं उससे रिलेटेड भी कुछ इश्यूज, कुछ मसले 2020 में रहे। और देखिए यहाँ पे हेरोफेंट कहीं मैरिज का कार्ड होता है, एजुकेशन का कार्ड होता है, स्पिरिचुअल और रिलीजियस एक्टिविटीज़ का कार्ड होता है, एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी का कार्ड होता है। और ये कार्ड भी यहाँ पे रिवर्स है, जो कि मुझे कहता है कि इन सब चीज़ों से रिलेटेड इश्यूज़ रहे। देखिए हो सकता है कुछ लोगों की मैरिज पोस्टपोन हुई हो, कुछ लोगों के लिए हो सकता है मैरिज में इश्यूज़ रहे हों, कुछ लोगों के लिए हो सकता है सोसाइटी की वजह से कुछ इश्यूज़ रहे हों, कुछ लोगों के लिए हो सकता है एक इनस्टेबिलिटी, एक इनसिक्योरिटी रही हो, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है उनकी एजुकेशन, उनकी पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड इश्यूज़ रहे हों। और देखिए इन जनरल के लिए हेरोफेंट का कार्ड मुझे कहता है कि 2020 का जो साल था वो आप लोगों के लिए बहुत एक लर्निंग का साल था, जिसे बोलते हैं ना बहुत चीज़ें आपने सीखी। यहाँ पे सीखने का मतलब ये नहीं है कि आपने कोई पढ़ाई सीखी, आपने कोई नॉलेज अपडेट करी, इन जनरल भी अपनी मिस्टेक से हम सीखते हैं और भी चीज़ों से you know हम कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं और यही ज़िंदगी है, हर दम हमको सिखाती रहती है। तो इस तरीके की सीख भी बहुत सारे लोगों के लिए रही। और देखिए यहाँ पे नीचे एक्सपीरियंसिंग का कार्ड मुझे कहता है कि 2020 अगर मैं एक वर्ड में बोलूँ तो एक एक्सपीरियंसिंग का साल था, जहाँ पे आप कुछ भी कुछ चीज़ों के लिए नहीं कर पाए, सिर्फ आपको एक्सपीरियंस ही करना था उन चीज़ों को। और देखिए यहाँ पे inner voice and king of swords के भी कार्ड्स हैं और ये दोनों कार्ड्स मुझे कहते हैं कि जो भी सिचुएशन थी, जो भी सर्कमस्टांसेस थे, आपने बहुत ही विजडम के साथ काम लिया, आपने बहुत ही एक बोलते हैं ना अपनी इनर फीलिंग, अपनी गट फीलिंग को फॉलो किया। कुछ भी कंफ्यूजन आई, कुछ भी मसले अगर आए 2020 में, तो आपने बहुत एक क्लैरिटी रखते हुए उनको डील किया। आपने बहुत ज़्यादा माइंड से you know एक इंटेलेक्चुअल तरीके से सब चीज़ों को डील किया। और देखिए यहाँ पे अवेयरनेस का कार्ड मुझे कहता है कि बहुत चीज़ों को लेके या किसी एक चीज़ को लेके कुछ अवेयरनेस आई, कुछ एक सच भी आपको पता लगे, कुछ सच से आप वाकिफ़ हुए। और देखिए कहीं इनर वॉइस का कार्ड इंट्यूशन की बात करता है, लेकिन साथ ही साथ सीक्रेटिव एनर्जीज़ की भी बात करता है। तो देखिए ये दोनों कार्ड्स मुझे कहते हैं कुछ लोगों के लिए हो सकता है कुछ सीक्रेट्स भी 2020 में रिवील हुए, नहीं तो इन जनरल कुछ सीक्रेट्स रखे, कुछ सच पता लगे, कुछ बातें खुली। तो मोटा माटी अगर मैं देखूं Sagittarius आप लोगों के लिए तो हो सकता है कुछ इंस्टेबिलिटी, कुछ इनसिक्योरिटी रही हो, फॉरेन कंट्री से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहे हों या कुछ आप करना चाह रहे थे नहीं कर पाए। लेकिन अच्छी बात यह है कि आपने बहुत ही विजडम के साथ, बहुत ही you know mind से डील किया सब चीज़ों को, आपने एक क्लैरिटी रखी और आपने जो भी चीज़ें थी उनको बहुत अच्छे से एक्सपीरियंस किया, उनसे बहुत कुछ सीखा भी। तो ये थी Sagittarius आप लोगों के लिए 2020 का ओवरव्यू। और Sagittarius इस रीडिंग में हम देखेंगे कि 2021 की इन जनरल आप लोगों के लिए क्या एनर्जीज रहेंगी, कौन से लाइफ के एरियाज एक्टिवेट हो रहे हैं, कौन से लाइफ के एरियाज पे फोकस रह सकता है। तो देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the second house and the tenth house. Second house astrology में धन, कुटुंब, वाणी का घर होता है और tenth house professional life, career और कर्म स्थान भी होता है। तो कहीं देखिए इन्हीं सब चीज़ों के अराउंड एनर्जी रिवॉल्व करती हुई दिख रही है आप लोगों के लिए 2021 में। स्पेसिफिकली सेकेंड हाउस को देखें तो आप कैसे अपनी वेल्थ, अपने फाइनेंसेस को बेटर करें, इस पे फोकस रह सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि उनके फाइनेंसेस, उनकी you know wealth better हो रही है, इंक्रीज हो रही है 2021 में। और कहीं कुटुंब, फैमिली की बात करता है तो फैमिली पे फोकस रह सकता है।
वाणी कहीं आपके बात करने के तरीके को इंडिकेट करता है, तो बहुत सारे लोगों के लिए हो सकता है अपने कम्युनिकेशन को कैसे बेटर करें या कम्युनिकेशन के अराउंड you know कुछ चीज़ें हो रही हैं या कुछ कर रहे हैं वो 2021 में। टेंथ हाउस मैंने आपको बताया प्रोफेशनल लाइफ करियर की बात करता है, तो अगेन बहुत ही क्लियर है कि ये आपकी प्रायोरिटी रह सकती है या कैसे प्रोफेशनल लाइफ में चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पे लेकर जाएं या कैसे इसको बेटर करें, इस पे बहुत ज़्यादा एक फोकस दिख रहा है। और प्रोफेशनल लाइफ बहुत सारे लोगों के लिए प्रायोरिटी भी रह सकती है और कुछ लोगों के लिए कहीं हो सकता है कि अपने कर्म को वो कैसे बेटर करें, अपने कर्म अच्छे करें, उन पे भी फोकस रह सकता है। और यहाँ पे साइंस हमारे पास हैं Sagittarius and Gemini. Sagittarius fiery sign है तो कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट की बात करता है, इम्पल्सिव एनर्जीज की बात करता है, तो कहीं जो भी आपका गोल है 2021 के लिए उसके लिए बहुत एक एक्साइटमेंट और बहुत एक एंथुजियाज्म मुझे दिख रहा है, बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव और एक्शन आप लेते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ पे एक सजेशन मैं आपको दूंगी Sagittarius की, आप थोड़ा सा ख्याल रखें, इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी में कुछ भी ना करें, कोई भी बड़ा काम करने से पहले एक बारी सोच लें। और देखिए ये Sagittarius आपका साइन भी यही है और आपके लिए कार्ड भी ये Sagittarius का आया है। और जेमिनी कहीं हमें कहता है the energy is communicative, mischievous, lively, witty and informative, stimulating exchange is possible. तो कहीं अगेन मैं कहूँगी जो भी आपका गोल है उससे रिलेटेड हो सकता है, आप बहुत सारे लोगों से बात कर रहे हैं, बहुत इंटरैक्ट कर रहे हैं। और यहाँ पे भी देखिए द एनर्जी is communicative, ये कार्ड हमें कहता है, तो कम्युनिकेशन पे बहुत सारा लोगों का फोकस रह सकता है या इन जनरल हो सकता है आप लोगों को बहुत इंटरैक्ट करना पड़ रहा है अपने वर्क, अपनी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड, या अगेन मैं कहूँगी जो भी आपका गोल है जिसको आप पाना चाहते हैं उससे रिलेटेड। और कहीं देखिए आप बहुत इन्फॉर्मेशन गैदर करते हुए दिख रहे हैं अपने गोल के लिए या इन जनरल भी बहुत ज़्यादा लाइटली चीज़ों को ले रहे हैं और एक चेंज अपनी लाइफ में लाने के ऊपर फोकस कर रहे हैं। और यहाँ पे Sagittarius का कार्ड हमें कहता है the energy imbues power, superior confidence and enthusiasm with faith, good fortune and authority. तो कहीं 2021 में एक you know good Fortune भी आप लोगों के लिए दिख रहा है, किस्मत, डेस्टिनी आपको फेवर करती हुई दिख रही है। इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ चैलेंजेस नहीं होंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पे सैटर्न का कार्ड है और सैटर्न कहीं चैलेंजेस और हार्ड वर्क की बात करता है, तो हो सकता है 2021 में कुछ चैलेंजेस रहें, बट कहीं आप अपने हार्ड वर्क के साथ, अपनी डिटर्मिनेशन, अपनी will power के साथ उनको ओवरकम करते हुए दिख रहे हैं और इस एरिया में कहीं लक और डेस्टिनी आपको फेवर करती हुई दिख रही है। और देखिए यहाँ पे यूरेनस का कार्ड भी बहुत एक पॉजिटिव एनर्जीज को इंडिकेट करता है। ये कार्ड हमें कहता है your potential for sudden change, enlightenment and awakening. तो कहीं you know again मैं कहूँगी कि कुछ चैलेंजेस अगर आते भी हैं तो आपको बहुत ज़्यादा एक अवेयरनेस है कि आपके अंदर बहुत पोटेंशियल है और आप जो चाहें वो पा सकते हैं और आप अपना पूरा पोटेंशियल यूज़ कर रहे हैं। आप बहुत पेशेंस, बहुत हार्डवर्क के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, अपने गोल को अचीव करने के लिए you know उस डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हैं। और देखिए यहाँ पे ओरेकल कार्ड से हमारे पास बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं। यहाँ पे प्रॉस्पेरिटी लाइज अहेड का कार्ड है मूनोलॉजी से, और यहाँ पे भी इन्फिनाइट अबंडेंस का कार्ड है। ये कार्ड हमें कहता है you are fully supported as you devote yourself to your divine life purpose. तो जो भी आप करेंगे, देखिए आपको सपोर्ट मिल रहा है एंजल्स की तरफ से, प्रॉस्पेरिटी भी आपको मिलेगी आप हार्ड वर्क करते हैं। और यहाँ पे देखिए सपोर्ट का भी कार्ड है और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है your life purpose fully supports you. तो जो भी चैलेंजेस अगर आते भी हैं, क्योंकि यहाँ पे सैटर्न का कार्ड है, तो जो भी आपके आसपास के लोग हैं या सिचुएशन है उसकी तरफ से बहुत एक सपोर्टिव, बहुत एक कोऑपरेटिव एनर्जीज मुझे दिख रही हैं। और देखिए यहाँ पर ये कार्ड हमें कहता है you are very close to achieving your goal. तो जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, आप उसके बहुत नज़दीक हैं। अगेन मैं कहूँगी कि अगर आप हार्ड वर्क करेंगे तो ज़रूर आप उसको अचीव करेंगे। यहाँ पे गॉडेस गाइडेंस से हमारे पास कार्ड है, you and your loved ones are safe and spiritually protected. तो देखिए सभी कार्ड्स कहीं एक ही बात कह रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स में। यहाँ पे भी कार्ड्स आपको कह रहे हैं कि आप जो भी करेंगे आपको एक प्रोटेक्शन एंजल्स की तरफ से या जिस भी गॉड को आप मानते हैं उनकी तरफ से आपके लिए रहेगा। और यहाँ पर अननोन टेरिटरी का कार्ड हमें कहता है you are exactly where you need to be. तो देखिए कभी-कभी क्या होता है Sagittarius की हम एक गोल बनाते हैं, हम एक you know अपने लिए एक मकसद सामने रखते हैं, उसको अचीव करने के लिए चीज़ें जिस तरीके से हम चाहते हैं उस तरीके से नहीं होती। और 2021 में हो सकता है कि कुछ फेजेस हों जहाँ पे आप अपने आप को पाएँ कि भाई आप कहाँ हैं, आपको समझ नहीं आ रहा। उस टाइम पे आप यूनिवर्स पे कंप्लीट फेथ रखें, क्योंकि हम लोग एक लिमिट तक ही देख सकते हैं, लेकिन यूनिवर्स बहुत आगे तक देख सकते हैं। और जो भी आपके साथ 2021 में हो रहा है, कहीं आपके गोल, आपके मकसद की तरफ ही आपको लेकर आ रहा है। कभी-कभी हो सकता है कि आप उसको नहीं देख पा रहे हैं और आपको ऐसा लगे भाई आप कहाँ हैं, या कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई अननोन जगह या कोई अननोन काम भी वो 2021 में कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ये कार्ड इन नटशेल कहता है आप फेथ रखें, आगे बढ़ते जाएं। ऐसी सिचुएशंस, ऐसे सर्कमस्टेंसेस आएंगे जो आपको नहीं समझ में आएंगे, आप फेथ रख के आगे बढ़ते जाएं, क्योंकि जो भी आपके साथ हो रहा है कहीं वो आपको आपके गोल, आपके मकसद की तरफ ही लेकर जा रहा है। क्योंकि देखिए यहाँ पे सपोर्ट का कार्ड है, यहाँ पे प्रॉस्पेरिटी लाइज अहेड का कार्ड है, इन्फिनाइट अबंडेंस का कार्ड है।
गार्जियन का कार्ड है। तो सारे ही कार्ड्स कहीं एक गुड फॉर्चून की बात कर रहे हैं, लेकिन सैटर्न का कार्ड कहीं बोलता है कि थोड़े से चैलेंजेस रह सकते हैं और अगर आप हार्ड वर्क करते हैं, अगेन मैं कहूँगी will power रखते हैं, डिटर्मिनेशन के साथ अपने गोल की तरफ आगे बढ़ते हैं तो ज़रूर आप उसको अचीव कर पाएंगे। फॉर्चून आपको फेवर करेगा, डेस्टिनी आपका साथ देगी। और जो मंथ्स आप लोगों के लिए 2021 में सिग्निफिकेंट रहेंगे या इम्पॉर्टेंट रहेंगे वो हैं फरवरी, जून एंड सितंबर। तो अगेन मैं कहूँगी कि फरवरी, जून एंड सितंबर आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट मंथ्स रह सकते हैं 2021 में। तो ये थी Sagittarius आप लोगों के लिए 2021 का एक ओवरव्यू। और Sagittarius इस रीडिंग में हम देखेंगे कि 2021 के फर्स्ट के four months that is January, February, March, April की क्या एनर्जीज रहेंगी। तो देखिए सबसे पहला कार्ड यहाँ पर मुझे दिख रहा है द टॉवर, और ये कार्ड मुझे कहता है कि हो सकता है पीछे बहुत ज़्यादा किसी सफोकेटिंग सिचुएशन में आप थे, बहुत ज़्यादा किसी चीज़ का प्रेशर था, क्योंकि देखिए यहाँ पे हमारे पास सप्रेशन का भी कार्ड है और कहीं 2021 की स्टार्टिंग में सडनली आप इसमें से बाहर निकल सकते हैं। ये सबके लिए डिफर कर सकता है, कुछ लोगों के लिए रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई सिचुएशन हो सकती है, कोई सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं, कुछ लोगों के लिए जगह हो सकती है। तो अगेन मैं कहूँगी कोई चीज़ जो बहुत ज़्यादा आपको सफोकेट कर रही थी, किसी लेवल पे बहुत ज़्यादा एक प्रेशर क्रिएट कर रही थी, एक बर्डन आप महसूस कर रहे थे, उसमें से सडनली आप 2021 की स्टार्टिंग में बाहर निकल सकते हैं। और देखिए यहाँ पे knight of pentacles and postponement के भी कार्ड हैं और इस सफोकेटिंग सिचुएशन से बाहर निकलने के बाद एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप महसूस कर सकते हैं। फाइनेंशियल और मॉनेटरी गेन बहुत सारे लोगों को हो सकता है और इन जनरल भी देखिए अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं, अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में आ सकती हैं। लेकिन देखिए Sagittarius नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड मुझे कहता है कि आप बहुत ज़्यादा सेफ चलना चाह रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेके श्योर होना चाह रहे हैं। हो सकता है कोई मूवमेंट, कोई चेंज आप इस पीरियड में करना चाह रहे हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं। कुछ लोगों के लिए ट्रैवल भी हो सकती है, लेकिन अगेन मैं कहूँगी कि आप बहुत ज़्यादा श्योर होना चाह रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा सेफ प्ले करना चाह रहे हैं, आप किसी भी तरीके का रिस्क नहीं ले रहे हैं। और देखिए क्या होता है ना Sagittarius, जब हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं, हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं और अगेन मैं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा ही अगर हम श्योर होना चाहते हैं तो वो अपॉर्चुनिटीज़ हमारे हाथ से निकल जाती हैं और फिर हमें फ्रस्ट्रेशन होती है। और देखिए यहाँ पे नीचे पोस्टपोनमेंट का कार्ड भी वही चीज़ बोल रहा है कि कुछ डिलेज हो सकते हैं, कुछ चीज़ें पोस्टपोन हो सकती हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि you know वैसे ही कुछ चीज़ें पोस्टपोन हो रही हैं और बहुत सारे लोगों के लिए मुझे दिख रहा है कि शायद आप बहुत सोच रहे हैं, जो अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं उनको लेके बहुत श्योर होना चाहते हैं और इस वजह से भी कुछ अपॉर्चुनिटीज़ आप मिस कर सकते हैं, कुछ डिलेज, कुछ चीज़ें पोस्टपोन हो सकती हैं।
और ऐसा अगर आपको लगे इस पीरियड में तो ज़रूर आप चेक करें। अगेन मैं कहूँगी कि आप सेफ चलें, आप श्योर हों, लेकिन इतना भी ज़्यादा ना सोचें कि अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आपके हाथ से मिस हो जाएं। और देखिए यहाँ पे eight of pentacles reverse and turning in के भी कार्ड्स हैं और ये कार्ड्स मुझे कहते हैं कि बहुत ज़्यादा आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ, करियर और फाइनेंसेस पे फोकस कर सकते हैं। किसी चीज़ पे लेके इन जनरल बहुत ज़्यादा मेहनत करते हुए दिख रहे हैं। अगेन मैं कहूँगी ये सबके लिए डिफ़र हो सकता है। देखिए इन जनरल के लिए तो प्रोफेशनल लाइफ ही दिख रही है क्योंकि पेंटिकल्स करियर और प्रोफेशनल लाइफ और मनी का कार्ड होता है, बट कहीं एट ऑफ पेंटिकल्स मेहनत और एफर्ट का कार्ड होता है और ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है। तो अगेन मैं कहूँगी कि किसी लाइफ के एरिया में बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत एफर्ट्स कर रहे हैं और बाकी सारे लाइफ के एरिया से विड्रॉ कर रहे हैं, बाकी सारे लाइफ के एरिया से फोकस हटा के सिर्फ एक ही लाइफ के एरिया में बहुत ज़्यादा अगेन मैं कहूँगी कि आप मेहनत कर रहे हैं। और इन जनरल के लिए गाइडेंस का कार्ड हमें कहता है cleansing waters, purification activates vibrant life force. तो देखिए ये जो फोर मंथ्स हैं इसमें किसी चीज़ की क्लींजिंग हो रही है, किसी चीज़ की एक प्योरिफिकेशन हो रही है। जो भी टेंस एनर्जीज थी या जो भी स्ट्रेस था, जो भी परेशानी थी, मुझे लग रहा है कहीं वो क्लियर हो रही हैं, क्योंकि क्लींजिंग वाटर्स कहीं you know एक क्लियरिंग की भी बात करते हैं। एक अच्छी एनर्जीज, एक पीस ऑफ माइंड, एक सुकून भी ये चार मंथ्स आपकी लाइफ में लेकर आ सकते हैं। तो ये थी Sagittarius आप लोगों के लिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल 2021 का ओवरव्यू। और Sagittarius इस रीडिंग में हम देखेंगे कि next four months that is May, June, July, August 2021 की क्या एनर्जीज रहेंगी। तो देखिए सबसे पहला कार्ड यहाँ पे मुझे दिख रहा है द एम्प्रेस, और एम्प्रेस टैरो में बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। कहीं एम्प्रेस कंफर्ट, लग्जरी और एक बहुत ही अच्छे लाइफस्टाइल की बात करता है, कहीं एम्प्रेस you know mother की भी बात करता है, एम्प्रेस कहीं ब्यूटी, लव, रोमांस की भी बात करता है और कहीं empress you know reaping the rewards की भी बात करता है। तो कहीं you know in four months में that is May, June, July, August में ऐसी एनर्जीज रह सकती हैं, चीज़ें इसके अराउंड रिवॉल्व कर सकती हैं। लेकिन डीपर लेवल के लिए यहाँ पे कंडीशनिंग का कार्ड मुझे कहता है कि थोड़े से कॉम्प्रोमाइजेस, थोड़े से एडजस्टमेंट्स आपको इन एनर्जीज़ को अपनी लाइफ में लाने के लिए करने पड़ सकते हैं। या हो सकता है एक कंफर्ट है, एक लग्जरी है, एक ब्यूटी है आपके आसपास, एक हैप्पीनेस है, एक जॉय है, या पीछे आपने बहुत किसी भी लाइफ के एरिया में एफर्ट्स करे हैं तो उनके रिवॉर्ड्स भी आपको मिल रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ जैसे सर्कमस्टांसेस हैं, जैसा माहौल है, उसके हिसाब से आपको मोल्ड भी करना पड़ रहा है, थोड़े से एडजस्टमेंट्स भी आपको करने पड़ रहे हैं। और देखिए यहाँ पे four of pentacles reverse and morality के भी कार्ड्स हैं और फोर ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स मुझे कहता है कि कोई चीज़ जिससे आप बहुत अटैच थे, जिसको आप बहुत ज़्यादा टाइटली पकड़ के बैठे हुए थे, इस दौरान आप उस चीज़ को भी let go कर सकते हैं। देखिए अगेन ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है, कुछ लोगों के लिए रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए प्रोफेशनल लाइफ जॉब से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है, कुछ लोगों के लिए जगह हो सकती है, कुछ लोगों के लिए सिंपली उनके सोचने का तरीका हो सकता है, उनकी कोई फीलिंग, उनकी कोई इमोशन हो सकती है, जिसको अगेन मैं कहूँगी कि आप let go कर रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए यहाँ पे मोरालिटी का कार्ड मुझे कह रहा है कि आप बहुत ज़्यादा राइट एंड रॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को देख रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा मॉरल और एथिक्स को अपने माइंड में रखते हुए चीज़ों को देख रहे हैं। तो देखिए Sagittarius, मोरालिटी बहुत अच्छी बात होती है, वैल्यूज़ बहुत अच्छी बात होती हैं, लेकिन कभी-कभी हमें सिचुएशन के हिसाब से मोल्ड करना पड़ता है। एक बहुत ही पुरानी स्टोरी है कि एक कसाई गाय के पीछे जा रहा होता है, भाग रहा होता है और कहीं वो मिस कर देता है, तो सामने खड़े हुए इंसान से पूछता है कि गाय किस डायरेक्शन में गई, और वो इंसान झूठ बोलता है। तो झूठ बोलना असूलन पाप होता है, लेकिन उस पॉइंट पे उस इंसान ने उस गाय की जान बचाने के लिए झूठ बोला, तो कहीं वो झूठ भी गलत नहीं है। तो यहाँ पे एक सजेशन मेरा आप लोगों के लिए यही होगा कि आप सच्चाई का साथ दें, आप मोरालिटी को माइंड में रखें, आप एथिक्स और वैल्यूज़ को इम्पोर्टेंस दें, बट कभी-कभी सिचुएशन के हिसाब से मोल्ड करना पड़ता है। और कभी you know किसी का उसमें अगर गलत नहीं हो रहा है, झूठ बोलना पड़े या कुछ भी करना पड़े तो वो रॉन्ग भी नहीं होता है। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें। और यहाँ पे देखिए the moon and moment to moment के कार्ड्स भी हैं, और मून कार्ड मुझे कहता है कि एक कन्फ्यूजन, एक you know fear, एक इनसिक्योरिटीज़ भी रह सकते हैं। और डीपर लेवल के लिए यहाँ पे मोमेंट टू मोमेंट का कार्ड मुझे कह रहा है कि आप बहुत ज़्यादा संभल संभल के चल रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेके कॉशियस हो रहे हैं। होता है ना कि हम कभी-कभी केयर फ्री होके सब काम करते हैं, तो वो एनर्जीज़ आप लोगों के लिए नहीं दिख रही हैं। आप लोगों के लिए अगेन मैं कहूँगी कि बहुत एक कॉशियस, बहुत एक कॉन्शियस एनर्जीज़ दिख रही हैं। तो मोटा माटी अगर मैं देखूँ तो एक हैप्पीनेस, एक जॉय ये फोर मंथ्स लेकर आ रहे हैं, किसी तरीके का कंफर्ट, लग्जरी भी ये फोर मंथ्स लेकर आ रहे हैं, रीपिंग द रिवॉर्ड्स वाला भी एनर्जीज इन फोर मंथ्स में रह सकती हैं, बट साथ ही साथ कंफ्यूजन भी रह सकता है, एक फियर, इनसिक्योरिटी भी रह सकती है, आपको एडजस्टमेंट्स भी करने पड़ सकते हैं और कहीं कुछ चीज़ों को आप let go भी करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे इन जनरल के लिए हमारे पास कार्ड है embracing enthusiasm, shout to the heavens with happiness. तो डेफिनेटली देखिए इन फोर मंथ्स में कोई अच्छी बात हो रही है, कोई ऐसी चीज़ हो रही है जिसको लेके आप खुश हो रहे हैं, जिसको लेके you know आप बहुत ज़्यादा एक हैप्पीनेस, एक जॉय भी महसूस कर रहे हैं। तो ओवरऑल ये फोर मंथ्स ठीक रहेंगे, लेकिन थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी कि एक फियर इनसिक्योरिटी है, तो इसको आप अपने ऊपर हावी ना होने दें और बहुत ज़्यादा मॉरल वैल्यूज़ और you know ethics को लेके दिमाग में ना सोचें, मैं यही कहूँगी आपको। तो ये थी आप लोगों के लिए Sagittarius next four months, that is May, June, July, August 2021 का General Overview. और Sagittarius इस रीडिंग में हम देखेंगे कि 2021 के लास्ट के four months, that is September, October, November, December की क्या एनर्जीज रहेंगी। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द व्हील ऑफ फॉर्चून, और द व्हील ऑफ फॉर्चून बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। ये चेंजेस की बात करता है, मूवमेंट की बात करता है, कहीं एक लकी फेज की बात करता है। तो इस दौरान बहुत एक लकी फेज आपकी लाइफ में आ सकता है, अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं, लेकिन कहीं व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड हमें कहता है ये अपॉर्चुनिटीज़ हवा के झोंके की तरह आएंगी और निकल जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो भी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं आप उनको अवेल करें। और कुछ लोगों के लिए लिटरली you know कुछ मूवमेंट भी रह सकती है, कोई एक फेज़ उनकी लाइफ का है जिससे वो आगे बढ़ रहे हैं। कुछ लोगों के लिए ट्रैवल रह सकता है, कुछ लोगों के लिए अगेन मैं कहूँगी ब्रॉडली स्पीकिंग मेजर चेंजेस भी इस टाइम पीरियड में रह सकते हैं। और अगेन मैं कहूँगी कि एक लकी फेज़ आप लोगों के लिए इस पीरियड में आ सकता है। और देखिए यहाँ पर सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड मुझे कहता है इस पीरियड में हो सकता है कुछ चीज़ों को आप अवॉइड कर रहे हैं, कुछ चीज़ों को आप अपफ्रंट होके नहीं डील कर रहे हैं, एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज़ हैं, कुछ चीज़ों को, कुछ सिचुएशन को या कुछ लोगों को आप कन्फ्रंट नहीं कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि चोरी छुपे किसी चीज़ से भाग रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए यहाँ पे शेयरिंग का कार्ड मुझे कहता है कि ऐसा करने से आपकी लाइफ में एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट आ रहा है। शायद इस टाइम पे यही बेस्ट है कि आप चीज़ों को अपफ्रंट होके ना डील करें, कहीं उन चीज़ों को आप you know avoid ही करें। और कुछ लोगों के लिए यहाँ पे एक वार्निंग भी रह सकती है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं शायद उनकी इंटेंशंस ठीक नहीं हैं, शायद you know उनके मन में आपके लिए बहुत कोई ग्रेट एनर्जीज नहीं है, तो इस चीज़ का आप ज़रूर ख्याल रखें। हो सकता है कुछ लोग जो आपके आसपास हैं वो आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं, आपके साथ डिप्लोमेटिकली चल रहे हैं, तो अगेन मैं कहूँगी इस चीज़ का आप ख्याल रखें। यहाँ पे फ्रेंडलीनेस का कार्ड मुझे कह रहा है कि सपोर्टिव एनर्जीज भी कुछ लोगों की तरफ से मुझे दिख रही हैं। और जो लोग लव रिलेशनशिप से रिलेटेड देख रहे हैं उनके लिए बहुत ही क्लियरली मुझे दिख रहा है कि आपके रिलेशनशिप में एक लकी फेज़ आ सकता है, एक you know movement आ सकती है, आप आगे बढ़ सकते हैं रिलेशनशिप में अपने पार्टनर के साथ। और यहाँ पे देखिए एट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड मुझे कहता है किसी चीज़ को छोड़ के आप आगे बढ़े थे और हमने प्रीवियस दोनों ही रीडिंग्स में देखा कि किसी चीज़ से आप बाहर निकले हैं, किसी चीज़ को आपने let go किया है, तो कहीं यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि आप उस चीज़ के पास वापस आ रहे हैं। ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है, कुछ लोगों के लिए रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ लोगों के लिए जॉब हो सकती है, बिजनेस प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है। तो इन नटशेल you know किसी चीज़ को छोड़ के आप आगे बढ़े थे, उसी चीज़ के पास आप आ रहे हैं। और देखिए यहाँ पे इन जनरल के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है miracles, expect the wondrous to emerge. तो कुछ चीज़ें जिनके लिए आपने उम्मीद छोड़ दी थी, जिनको आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, वो भी इस दौरान या इन फोर मंथ्स में हो सकते हैं। तो देखिए ब्रॉडली स्पीकिंग अच्छा ही जाते हुए दिख रहे हैं ये फोर मंथ्स। थोड़ा सा कॉशियस रहने की ज़रूरत है, थोड़ा सा चीज़ों को अवॉइड करने की ज़रूरत है, कन्फ्रंट करने की ज़रूरत नहीं है चीज़ों को। और अगेन मैं कहूँगी क्योंकि यहाँ पे चीटिंग का कार्ड है तो इसके लिए ज़रूर आप अवेयर रहें, इसके लिए ज़रूर आप कॉशियस रहें। तो ये थी Sagittarius आप लोगों के लिए लास्ट के four months, that is September, October, November, December की एनर्जीज।